हेलो दोस्तों, NBT Life की सेहत की बात में मैं तनप्रीत आप सभी का स्वागत करती हूं। और आज जो मैं एक टॉपिक पर बात करने वाली हूं वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। अभी आप रिसेंटली कई खबरें देख रहे होंगे एक disease x के बारे में। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या ये फेक खबर है या सच में कोई ऐसी disease आने वाली है जिसका नाम है फिलहाल disease x. तो चलिए इसके बारे में आज हम बात करेंगे और आपको बताएंगे कि ये क्या है, इससे आपको बचना कैसे है, क्यों ये आ रही है, तमाम जानकारी देते हैं। चलिए शुरू करते हैं। WHO की चेतावनी है कि आने वाली है कोविड से भी खतरनाक ये महामारी। तो आपको बताते हैं कि ये disease x क्यों नाम दिया गया, disease x क्या है, इसका नाम disease x ही क्यों है। दुनिया भर में एक बड़ी बीमारी के लिए WHO ने अलर्ट जारी किया है और ये कहा है कि नई disease x कम से कम पाँच करोड़ लोगों की जान ले सकती है, यानी कि ये इतनी जानलेवा बीमारी है कि इसमें पाँच करोड़ लोगों की मौत हो सकती है। ये नई बीमारी कोविड महामारी की तुलना में बीस गुना अधिक बड़ी बीमारी साबित हो सकती है। WHO के जो प्रमुख है डॉक्टर टेड्रोस, उन्होंने बताया है कि ये disease x कभी भी आ सकती है और इससे महामारी की आशंका है, यानी कि ये ऐसी disease है जो फिर से एक बार कोरोना की तरह ही वर्ल्ड वाइड फैलेगी, जिसमें कम से कम लाखों से लेकर करोड़ों लोगों की मौत हो सकती है। ये बेहद घातक है और इससे बचने के लिए जो वैज्ञानिक है वो वैक्सीन बनाने पर लगातार काम कर रहे हैं। लेकिन अब आप सब कंफ्यूज होंगे कि disease x क्या है। ये खुद में कोई वायरस या कोई बीमारी नहीं है, लेकिन एक टर्म है जिसका इस्तेमाल ऐसे वायरस या इन्फेक्शन या बीमारी के बारे में किया जाता है जिसका वर्तमान में किसी को अभी पता नहीं है। जैसे मैथ्स के समय में आप पढ़ते थे, जब कोई चीज़ हमें फाइंड आउट करनी होती थी तो हम उसे एक्स का नाम देते थे। उसी तरीके से क्योंकि इस बीमारी के बारे में अभी कुछ पता नहीं है, लेकिन ये अनुमान लगाया जा रहा है कि ऐसी घातक बीमारी आ सकती है, इसलिए इसे disease x कहा गया है। अब आपका सवाल ये होगा कि disease x कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या फिर फंगल इन्फेक्शन। तो disease x को पैदा करने वाला कोई वायरस, बैक्टीरिया, फंगस कुछ भी हो सकता है। सबसे ज़्यादा दुखद बात यह है कि इसका कोई इलाज नहीं होगा। अभी तक ऐसा वैज्ञानिक मान रहे हैं कि क्योंकि ये पता ही नहीं है इसलिए इसका इलाज अभी संभव नहीं है। जैसे कोरोना के मामले में हुआ था कि इलाज समझ ही नहीं आ रहा था, वैसे ही disease x से भी हो सकता है। अगर हम विशेषज्ञों का अनुमान जो उन लोगों ने लगाया, जो रिसर्चर्स हैं हमारे वैज्ञानिक हैं, उनके हिसाब से disease x की वजह से दुनिया भर में 50 मिलियन तक की मौत हो सकती है। इतने लोगों की जान जा सकती है क्योंकि ये इतनी घातक बीमारी होगी। ढाई मिलियन से अधिक लोगों की जान कोरोना ने ही ली थी, लेकिन ये जो disease x सामने आने वाली है वो सबसे ज़्यादा खतरनाक साबित होगी।
अब बीमारी कैसी है, किस तरीके से फैलने वाली है, तो उसको उस हिसाब से रोकने के भी उपाय बनाए जाएंगे। लेकिन disease x के प्रकोप को रोकने और उसका मुकाबला करने के लिए दुनिया भर में मेडिकल एक्सपर्ट्स सभी संभावित उपाय, रिसर्च और ये सब जितनी वैक्सीन है इस पर निगरानी कर रहे हैं। तो दोस्तों, एक खबर ज़रूर आई है कि disease x नामक एक बीमारी अभी आने को है, जिसका नाम अभी तय नहीं किया गया है, जिसे अभी disease x कहा जा रहा है। और जैसे ही वो बीमारी आएगी, उसके सिम्टम्स क्या होंगे, वो किस वजह से फैली होगी, उसके बाद उसका नाम दिया जाएगा। तो आप अभी अपने आप को बचा सकते हैं, आप अपने आप को सेफ रख सकते हैं, आप हेल्दी खाएं, आप अच्छे से नींद लें, आप ऊट-पटांग चीज़ों का सेवन ना करें, जिससे कि अगर आप हेल्दी रहेंगे तो पिछली बार कोरोना की तरह जो व्यक्ति हेल्दी था उसे दवाइयाँ जल्द असर कर गई, नॉर्मल फ्लू की तरह वो उसने कोरोना को निकाल लिया। इसी तरीके से हो सकता है अगर आप अपने आप को भी हेल्दी रखें तो इस फ्लू या इस बीमारी को भी आप आराम से निकाल पाएंगे। तो हमारी गुजारिश है कि ऐसी बीमारी जिसके बारे में अभी तक हमें नहीं पता है जो आने वाली है, उससे आप किस तरीके से सावधान रह सकते हैं, जो कितनी खतरनाक साबित हो सकती है, तो उससे बचने के लिए एटलीस्ट अपने आप को फ़िलहाल आप हेल्दी रखें। तो मैं फिर हाजिर होंगी एक नए सेहत की बात के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें और मुझे दें इजाज़त।